Hello everyone, welcome back to online study zone. आज के इस वीडियो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं बिहार के भूगोल। इससे पहले वाली अगर आपने वीडियो को नहीं देखा जिसमें मैंने चार पार्ट में Modern History के जो भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस थे एग्जाम्स ओरिएंटेड, वो मैंने आपको कवर करा है। आप उस वीडियो को देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, ठीक है। और उन चारों वीडियो को हम एक कंबाइंड वीडियो कर देंगे ताकि मास्टर वीडियो के रूप में आप एक ही वीडियो देख सकें। और इस वीडियो में हम बात करेंगे बिहार के भूगोल से संबंधित जो भी संभावित प्रश्न बन सकते एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो हम कवर करने वाले हैं और ये इसका पार्ट वन है। तो इस वीडियो के साथ एंड तक बने रहिए, जो भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है वो आपको इसमें कवर करने को देखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला प्रश्न क्या बनता है कि बिहार का क्षेत्रफल कितना है। बिहार का क्षेत्रफल कितना है, वो सभी क्वेश्चन हमने यहाँ पे इंक्लूड किया है जहाँ से प्रश्न बनते हैं, जो प्रश्न पूछे जा सकते हैं वो आप इस वीडियो को बस ध्यान से सुनिएगा, एंड तक देखिए। तो बिहार का क्षेत्रफल कितना है, चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। यहाँ पे सही आंसर बनेगा ऑप्शन ए। बिहार के किस भाग की औसत ऊंचाई सर्वाधिक है? औसत ऊंचाई सर्वाधिक है। बिहार के किस भाग की औसत ऊंचाई सर्वाधिक है? तो ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे क्योंकि उत्तरी पश्चिमी पर्वतीय भाग, उत्तरी पश्चिमी पर्वतीय भाग, अगर हम यहाँ पे बिहार के कुछ इस तरह से मैप को देखना चाहें तो ध्यान रहेगा कि जो हमारा ये ये बात कही जाए उत्तर पश्चिमी पर्वतीय क्षेत्र, तो यहाँ पे पश्चिमी चंपारण में सोमेश्वर की पहाड़ी है जो कि बिहार के सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा सी। अगला प्रश्न है कि बिहार कितने देशांतर तक स्थित है? अक्षांशीय विस्तार और देशांतरीय विस्तार को अच्छे से याद कर लीजिएगा क्योंकि पहले भी पूछा गया एग्जाम्स में। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा देशांतरीय विस्तार, ऑप्शन हम सी, ऑप्शन ए को टिक करेंगे, ठीक है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही होगा। गंगा नदी बिहार के किस जिले में प्रवेश करती है? तो गंगा नदी बिहार के किस जिले में प्रवेश करती है, बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है। ऑप्शन सी, यानी कि बक्सर के चौसा में ये प्रवेश करती है, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, क्या कह रहा है कि बिहार की सर्वाधिक ऊंची पहाड़ी चोटी कौन सी है? तो अभी जस्ट मैंने आपको बताया कि बिहार की सबसे ऊंची पहाड़ी चोटी जो है वो सोमेश्वर की पहाड़ी है, पश्चिमी चंपारण जिले में स्थित है। तो ए बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट सवाल है कि बिहार के उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई कितनी है? तो ध्यान दीजिएगा, अगर हम नॉर्थ से साउथ तक के उत्तर से दक्षिण की बात करें तो उत्तर हम लिख रहे हैं उत्तर, ठीक है, उत्तर। तो उत्तर में क्या तीन तीन जैसा लग रहा है, तो आपको भी तीन वाला स्टार्ट करना है, तीन सौ पैंतालीस किलोमीटर, ठीक है। और अगर हम बात करें कि पूरब से पश्चिम की लंबाई कितनी है, तो पूरब से पश्चिम की जो लंबाई है वो चार सौ तिरासी होता है, चार सौ तिरासी किलोमीटर। और जो चार सौ पैंतालीस आप देख रहे हैं, चार सौ पैंतालीस क्या है, तो बिहार में गंगा की लंबाई होती है चार सौ पैंतालीस किलोमीटर, तो ये ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे फिलहाल सही आंसर क्या है, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। आगे देखिए, बिहार का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? बिहार का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो दो दशमलव आठ छः प्रतिशत, दो दशमलव आठ छः प्रतिशत।
बिहार राज्य के पश्चिमोत्तर कोने पर हिमालय की एक चोटी है, इसे हम किस नाम से जानते हैं? तो अभी जस्ट हमने बताया कि बिहार के एक पश्चिमोत्तर कोने पर यानी कि पश्चिमी चंपारण वाला जो हिस्सा है कोने पर हिमालय की चोटी है जिसको हम लोग सोमेश्वर की पहाड़ी के नाम से जानते हैं, ऑप्शन डी। बिहार के सिम सिमला ताला जो प्रमुख है ग्रेफाइट उत्पादन के क्षेत्र के, यह किस जिले में स्थित है? जो मैंने आपको अभी खनिज वाला चैप्टर पढ़ाया था बिहार के प्रमुख खनिज, उसमें मैंने आपको बताया था इसके बारे में ग्रेफाइट क्या होता है। कैसे हमने याद किया था कि मुंगेर यानी कि फाइट, मूंग के लिए फाइट कर रहे या फिर गैरों से फाइट नहीं करना चाहिए, गैरों से फाइट, तो फाइट और गैर, मुंगेर यहाँ पे सही होगा ऑप्शन सी। क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार के सर्वाधिक बड़े जिले के समूह में आरोही क्रम यानी कि घटते क्रम में कौन से होगा? सबसे बड़ा और उसके बाद उससे छोटा छोटा उस तरह से रखना है, यानी डिसेंडिंग ऑर्डर कह सकते हैं। तो सबसे बड़ा गया, पटना, पश्चिमी चंपारण और रोहतास, यहाँ पे फिलहाल सही आंसर सी हो जाएगा, सी को टिक करेंगे। अगला प्रश्न, पुराना बिहार का कितना प्रतिशत जमीन लेकर के झारखंड राज्य बना है? झारखंड राज्य बना है, तो ऑप्शन बी को टिक करेंगे, पैंतालीस दशमलव आठ पाँच प्रतिशत, पैंतालीस दशमलव आठ पाँच प्रतिशत। सोमेश्वर जो श्रेणी है नेपाल के साथ कितनी किलोमीटर लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करती है? नेपाल के साथ, तो नेपाल के साथ लगभग ही आपका चौहत्तर किलोमीटर की सीमा साझा करते हैं, ऑप्शन बी। बिहार राज्य में कहाँ से बॉक्साइट का उत्पादन होता है? गैरों का बक्सा नहीं छूना चाहिए, तो गैर यानी कि मुंगेर, तो मुंगेर यानी कि खगड़ खड़गपुर जो है, खड़गपुर पहाड़ी में, ऑप्शन ए होगा करेक्ट आंसर। चलिए आगे देखते हैं, अभ्रक प्रधान शिष्ट चट्टानें की जिलों के समूह में पाई जाती हैं। अभ्रक प्रधान जो शिष्ट चट्टानें हैं वो बांका, जमुई, नवादा, यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न देखिए, बिहार के किस जिले में बहुरंगी ग्रेनाइट पाया जाता है? बहुरंगी ग्रेनाइट जो है वो किस जिले में पाया जाता है? तो ये मिलता है देखने को ऑप्शन सी में, यानी कि नवादा में, ठीक है, नवादा यहाँ पे करेक्ट होगा। अगला प्रश्न कि बिहार राज्य में प्रमंडल की कुल संख्या कितनी है? प्रमंडल की कुल संख्या कितनी है? तो ध्यान रखिएगा प्रमंडलों की संख्या नौ होता है, ठीक है, प्रमंडल की संख्या नौ और अनुमंडल की संख्या एक सौ एक, जबकि प्रखंडों की संख्या की बात करते हैं तो प्रखंड आपका पाँच सौ चौंतीस होगा, प्रखंड की संख्या पाँच सौ चौंतीस, जिला अड़तीस है, तो ये याद रखेंगे। बिहार का विस्तार देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले, दोनों याद रखिएगा, उत्तरी अक्षांश और उत्तरी अक्षांशीय विस्तार और देशांतरीय विस्तार, दोनों ध्यान रखना। तो यहाँ पे सही आंसर होगा बिहार का जो विस्तार है वो चौबीस बीस दस से लेकर के सत्ताईस इकतीस पंद्रह, ये उत्तरी अक्षांश होता है, ठीक है। और अगर हम यहाँ पे बात करें जो देशांतरी विस्तार तिरासी उन्नीस पचास से लेकर के अट्ठासी सत्रह चालीस तक पूर्वी देशांतर ये होता है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसे याद रखिएगा।
अगला प्रश्न, बिहार में चूना पत्थर कहाँ पाया जाता है? बिहार में चूना पत्थर कहाँ पाया जाता है? तो मैंने आपको बताया था कि रोहतास और कैमूर के क्षेत्रों में ये देखने को मिलता है। तो यहाँ पे देखिए, फिलहाल हम कह सकते हैं सोनघाटी के क्षेत्र, सोनघाटी के पश्चिमी क्षेत्र में मिलता है और कैमूर की पहाड़ी में, यानी दोनों जगह बिल्कुल सही होगा। ऑप्शन सी को टिक करेंगे, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। पश्चिमी चंपारण जिला के शिवालिक पहाड़ी में इनमें से किस चट्टान की प्रधानता है? पश्चिमी चंपारण जिला के शिवालिक पहाड़ी में किस चट्टान की जो कि प्रधानता है? तो ऑप्शन बी हो जाएगा परतदार, परतदार ऑप्शन बी को टिक करेंगे। बिहार में अमझौर पहाड़ियों में पायराइट्स का खान पाया जाता है, पायराइट्स। तो बताइए कि यह किस जिले में है? तो मैंने आपको बताया था खनिज वाले में कि पायराइट्स यानी कि राइट्स, पढ़ाई का अधिकार है, राइट्स है किसके पास, तभी तो सबसे टॉप पे रहता है रोहतास, ठीक है, रोहतास। अगला प्रश्न, बिहार राज्य की औसत ऊंचाई समुद्र तल से कितनी है? औसत ऊंचाई समुद्र तल से कितनी है? यहाँ पे तो मीटर में है लेकिन फीट में भी याद रखिएगा, तिरपन मीटर, तिरपन मीटर और एक सौ तिहत्तर फीट के लगभग होता है, एक सौ तिहत्तर फीट। बिहार भारत के किस भाग में स्थित है? बिहार जो है वो भारत के किस भाग में स्थित है? तो ये पड़ता है आपका उत्तर पूर्व में। कहाँ पर? उत्तर पूर्व में पड़ता है, इसे याद रखेंगे। बिहार जो है भारत के उत्तर पूर्व में पड़ता है। बिहार राज्य के मैदानी भाग कितने क्षेत्र में विस्तृत है? बिहार राज्य के मैदानी जो भाग हैं वो कितने क्षेत्र में विस्तृत है? तो यहाँ पे सही आंसर बनेगा ऑप्शन ए, नब्बे हज़ार छः सौ पचास वर्ग किलोमीटर में, नब्बे हज़ार छः सौ पचास वर्ग किलोमीटर और चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ बिहार का क्षेत्रफल है। बिहार के कौन सा शहर जो कि गंगा नदी के किनारे स्थित नहीं है? तो ध्यान रखिएगा गंगा जो है कितने जिलों से होकर के प्रवेश करती है, यानी कि क्रॉस करता है। बिहार में गंगा बारह जिलों से होकर के क्रॉस करती है। और हम शहर की बात करें, यहाँ पे कौन से शहर नहीं बसा है गंगा किनारे, तो गया। गया जो है वो फाल्गु नदी के किनारे बसा हुआ है, डी को ठीक करेंगे। बिहार में टीन कहाँ पाया जाता है? टीन, तो यहाँ पे सही आंसर क्या बनेगा? टीन बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन बी, यानी कि गया में, ठीक है, गया में यहाँ पे यूरेनियम हो गया, टीन हो गया, ये सभी आपका गया में मिलता है। नेक्स्ट वन क्या बनता है? पटना का स्थानीय समय निम्नलिखित में से क्या है? पटना का स्थानीय समय निम्नलिखित में से क्या है? तो ये भारत, भारतीय जो मानक समय है उससे थोड़ा सा आगे है, थोड़ा सा आगे, पंद्रह मिनट आगे है, पंद्रह मिनट का डिफरेंसेस है, इसे याद रखिएगा, पंद्रह मिनट आगे है। अगला प्रश्न है कि उत्तर बिहार की कौन सी नदी बिहार में सबसे पश्चिम में गंगा में मिलती है? सबसे पश्चिम में गंगा मिलती है। तो ध्यान दीजिएगा, अगर हम इस तरह से देखें जो हमारा बिहार है, तो सबसे पश्चिमी भाग ये हुआ और सबसे पूर्वी भाग ये हुआ। तो पश्चिम में सबसे मिलता है कौन, कौन मिलता है? तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा घाघरा, ठीक है, घाघरा। और अगर पूछे कि पूरब में सबसे कौन मिलता है तो महानंदा, ये याद रखिएगा। तो यहाँ पे फिलहाल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला सवाल देखिए, घाघरा नदी नेपाल से निकल करके बिहार के किस जिले में प्रवेश करती है? घाघरा नदी नेपाल से निकल करके बिहार के किस जिले में प्रवेश करती है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर बनेगा option A Saran. Saran correct answer होगा option A. Next one, Bihar में शीतकालीन वर्षा निम्नलिखित में से किस कारण होती है? बिहार में शीतकालीन जो वर्षा होती है निम्नलिखित में से किस कारण से होती है?
तो right answer will be option D, भूमध्य सागरीय, भूमध्य सागर की ओर से आने वाली जो चक्रवात है उनके कारण होता है शीतकालीन वर्षा, ऑप्शन डी। बिहार में जो सर्वाधिक वर्षा होती है दक्षिण पश्चिम मानसून से होता है, ये याद रखिएगा। वैसे भारत में ज़्यादातर वर्षा दक्षिण पश्चिम मानसून से ही होता है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी गंगा में नहीं मिलती है? ध्यान दीजिएगा, गंगा में नहीं मिलती है। तो गंगा में नहीं मिलती है कौन? बागमती। क्यों? तो इसका कारण है, बागमती देखिए हिमालय से, हिमालय के महाभारत श्रेणी से निकलती है, नेपाल से निकलती है, और ये दरभंगा का एक जगह है, वहाँ पर क्या होता है कि ये दो भागों में बढ़ जाती है, दो भागों में बढ़ जाती है, जिसका एक धारा जो है वो जा कर के बूढ़ी गंडक में मिल जाता है और दूसरी धारा कोसी नदी में मिल जाता है। तो ये डायरेक्ट बागमती गंगा में नहीं मिलती है। तो यहाँ पे हम करेंगे ऑप्शन डी को टिक। चलिए आगे देखते हैं अगला सवाल कि दक्षिण बिहार की प्रधान नदी सोन जो है वो इसका उद्गम स्थान कहाँ से है? सोन नदी का उद्गम कहाँ से होता है? सोन नदी का उद्गम होता है अमरकंटक, ठीक है, अमरकंटक की पहाड़ी से। नहरों द्वारा सबसे अधिक सिंचाई बिहार प्रदेश में किस क्षेत्र में की जाती है? नहरों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई, नहरों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई की जाती है रोहतास डिस्ट्रिक्ट में, ऑप्शन सी। बिहार में वाल्मीकि नगर के निकट निकाली गई नहर का नाम क्या है? वाल्मीकि नगर के निकट निकाली गई नहर का नाम क्या है? तो इस नहर का नाम है गंडक परियोजना नहर, ठीक है, गंडक परियोजना नहर, ऑप्शन ए होगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट वन की बिहार राज्य में भूमि सुधार के अंतर्गत मुख्य उपाय क्या है? बिहार राज्य में भूमि सुधार के अंतर्गत मुख्य उपाय क्या है? तो जमींदारी उन्मूलन, चकबंदी और भूमि के सीता, सीमाबंदी, ये सभी के सभी बिल्कुल सही होगा, इसलिए हम ऑप्शन डी को टिक करेंगे। आगे देखिए नेक्स्ट वन क्या है कि मरुआ का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? जैसे मरुआ का आटा आपने देखा होगा, मोटा अनाज टाइप का कहते हैं इसको। तो मरुआ का सर्वाधिक जो उत्पादन होता है बिहार के दरभंगा में होता है, दरभंगा, ऑप्शन ई। अगला सवाल कि लोकाइन सिंचाई जो योजना है वो बिहार में कहाँ है? लोकाइन, लोकाइन सिंचाई परियोजना, तो ये पड़ता है नालंदा जिले में, नालंदा, ऑप्शन सी। बिहार में कांवर झील पक्षी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो बिहार में कांवर झील पक्षी अभ्यारण्य जो कि बिहार का एकमात्र रामसर साइट है, बेगूसराय बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन सी बेगूसराय। गोगाबिल पक्षी विहार के ज़िले में स्थित है, गोगाबिल पक्षी विहार के ज़िले में स्थित है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो ये आपका पड़ता है कटिहार में, ठीक है, कटिहार में। चलिए उसके बाद नेक्स्ट सवाल क्या है कि बिहार राज्य के किस पक्षी विहार में साइबेरियाई पक्षी प्रवास के लिए आते हैं? साइबेरियाई पक्षी जो कि प्रवास के लिए आते हैं किस पक्षी विहार में? तो कांवर पक्षी विहार बेगूसराय, जो कांवरताल पक्षी विहार हमने देखा अभी ऊपर में, वही है आपका बेगूसराय। बिहार का सबसे बड़ा अभ्यारण्य कौन सा है? बिहार का सबसे बड़ा अभ्यारण्य कौन सा है? तो ये कैमूर अभ्यारण्य, ठीक है, कैमूर अभ्यारण्य, ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर होगा, जिसे हाल ही में दूसरा टाइगर रिजर्व बनाने की घोषणा की जा रही है। नेक्स्ट वन क्या है? बिहार में रेशम उत्पादन से संबंधित तसर और रेशम की इकाइयाँ कहाँ स्थित हैं?
रेशम के उत्पादन से संबंधित तसर और रेशम की इकाइयाँ जो है कहाँ है? ये आपका भागलपुर, और सिल्क सिटी के नाम से वैसे भी भागलपुर को जाना ही जाता है, तो ये याद रखिएगा। बिहार राज्य में सबसे प्रमुख कृषि आधारित उद्योग क्या है? बिहार राज्य में सबसे प्रमुख कृषि आधारित उद्योग क्या है? तो ये है चीनी उद्योग, ठीक है, चीनी उद्योग ऑप्शन ए। बिहार में बरौनी का तेल शोधक कारखाना किस देश के सहयोग से खोला गया था? बरौनी का तेल शोधक सरकार जो कारखाना है वो तीसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान पूर्व सोवियत संघ से खोला गया था, यानी कि जिसे हम वर्तमान में रूस के नाम से जानते हैं, पूर्व सोवियत संघ रूस। बिहार के किस जिले में गैलेना पाया जाता है? गैलेना सीसा का एक अयस्क है गैलेना, तो ये पाया जाता है किसमें? बांका। बांका बिल्कुल सही आंसर होगा ऑप्शन सी बांका। बिहार में कहाँ सोप स्टोन का उत्पादन होता है? सोप स्टोन का उत्पादन कहाँ पे होता है? तो ध्यान रखिएगा सोप स्टोन हम याद रख सकते हैं, जैसे सोप स्टोन में स्टोन उठा लो, स्टोन यानी कि गैरों के घरों पर पत्थर नहीं मारते हैं, गैरों के घरों पर, गैर यानी मुंगेर, मुंगेर को हम हमेशा गैर कहते हैं, ठीक है, गैर इस तरह से ध्यान रखिएगा कि गैरों के घरों पर स्टोन नहीं फेंका करते, पत्थर नहीं मारा करते, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, तो शंकरपुर मुंगेर करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी। चलिए अगला प्रश्न है कि बिहार का कौन सा जनपद झारखंड से अंतर्राज्यीय सीमा नहीं बनाता है? झारखंड से टोटल कितने जिले सटते हैं? आठ जिले, और आठ जिलों का नाम मैं आपको अलग से ट्रिक के माध्यम से याद करा चुका हूँ। जो भी पड़ोसी राज्य है, पड़ोसी देश है या फिर पड़ोसी राज्य है, उनसे मैंने नाम अच्छे से याद करा दिया जिलों के। तो अगर आपने हमारे वो वीडियो नहीं देखी है तो ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। तो फिलहाल मैं आपको बता दूँ कि देखिए झारखंड से कौन कौन से ज़िले सटते हैं, तो आप देखते चलेंगे। जैसे आपका पहला होता है आपका औरंगाबाद, ठीक है, औरंगाबाद। दूसरा हम भागलपुर रख सकते हैं, तीसरा हम रख सकते हैं गया, चौथा को हम अगर स्थान देना चाहें तो हो जाएगा जमुई, पांचवा हम रखते हैं जैसे कि कटिहार, छठे नंबर पे नवादा, सातवें पे रख सकते हैं, सातवें पे हाँ रोहतास रख लीजिए, सातवें पे रहता है, और लास्ट हम एक पॉइंट बांका को रखते हैं, बांका। तो यहाँ पे देखिए मैंने बक्सर का जिक्र कहीं भी नहीं किया, गया, जमुई, नवादा किया, यहाँ पे बक्सर होगा, ऑप्शन ए को टिक करेंगे, ठीक है, ए होगा। चलिए अगला सवाल, बिहार के दक्षिण पश्चिम क्षेत्र की पहाड़ियाँ किस समूह की है? दक्षिण पश्चिम क्षेत्र यानी कि जो नीचे का हिस्सा इस तरह से दक्षिण पश्चिम क्षेत्र है। चलिए बिहार के अगर हम ये मैप थोड़ा सा देखना चाहें तो देखिए जो दक्षिण पश्चिम क्षेत्र की बात यानी कि ये वाला जो हिस्सा है इसे हम क्या कहते हैं, इसमें एक रोहतास और कैमूर आता है और ये विंध्य के अंतर्गत आता है। ये वीडियो भी मैंने आपको अच्छे से करा रखा है, तो जाकर के देख लीजिएगा। बिहार के रोहतास जिले में कौन सा खनिज नहीं पाया जाता है? बिहार के रोहतास जिले में कौन सा खनिज नहीं पाया जाता है? तो कौन सा खनिज नहीं पाया जाता? क्वार्ट्ज। तो गैरों के क्वार्टर में नहीं जाना चाहिए, तो ये मैंने आपको याद किया था, मुंगेर में पाया जाता है, तो सी यहाँ पे करेक्ट होगा। अगला सवाल कि बिहार के किस जिले में अबरख पाया जाता है? अब वादा किए हो तो रखो, अब वादा किए हो तो रख, अबरख वादा किए हो तो रख, नवादा यहाँ पे सही होगा ऑप्शन ए। और देखिए ऑप्शन ए के साथ साथ अगर ऑप्शंस में नवादा के साथ साथ ये दोनों भी है तो ये भी होगा, क्योंकि गया में भी मिलता है, जमुई मिलता है, लेकिन ज़्यादातर मात्रा यहाँ पे नवादा का होगा, इसलिए हम यहाँ पे ऑप्शन ए को टिक कर रहे थे। लेकिन ऑप्शंस में दोनों है, पूछा गया कि अबरख पाया जाता है तो सभी में मिलता है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। माफ़ी चाहूँगा, ऑप्शन डी को टिक करेंगे, ठीक है, उपरोक्त सभी। चलिए अगला सवाल जो कि आज की इस वीडियो का आखिरी सवाल है कि बिहार में डोलोमाइट कहाँ पाया जाता है? बिहार में डोलोमाइट कहाँ पर पाया जाता है? तो डोले सोले बनाते हैं कौन? डोले सोले बनाते हैं रोहतास वाले। यहाँ पे सही आंसर है ऑप्शन ए, ठीक है, रोहतास बिल्कुल सही आंसर होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा 50 एमसीक्यू था, जो इसमें 200 हम लोग एमसीक्यू कराने वाले हैं, उसका पार्ट वन है। आशा करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगेगा। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके बताइए, और अगर आपने इसे पहले वाले बाकी के पार्ट्स को यानी कि Modern History वाले वीडियो को नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा। हम मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.